Examdwar चैनल पर स्वागत है। लाइक करें हमारे वीडियोज़ को, साथ ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नए वीडियोज़ मिलते रहे।
हेलो फ्रेंड्स, Examdwar चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं एक फिर एक नए टॉपिक के साथ आया हूँ और इसमें हम बात करेंगे राष्ट्रीय शिक्षा आयोग। जितने भी राष्ट्रीय शिक्षा आयोग बने थे इससे पहले उन सभी के बारे में बात करेंगे। ये एग्जाम में हर शिफ्ट में एक प्रश्न इस राष्ट्रीय शिक्षा आयोग से भी पूछा जा रहा है। तो चलिए बात करते हैं राष्ट्रीय शिक्षा आयोग की। एक ओवरव्यू देख लेते हैं राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के कौन से आयोग कब बनी थी और उसके अध्यक्ष कौन थे। आपको बता दें कि स्टेट का जो अभी एग्जाम चल रहा है 9 से 21 सितंबर के बीच में जो एग्जाम हो रहा है स्टेट शिक्षक पात्रता परीक्षा का बिहार में, उसमें हर शिफ्ट में एक प्रश्न जो 50 नंबर का प्रश्न है पेडागॉजी और अन्य दक्षता का, उसमें एक नंबर इससे पूछे जा रहे हैं, एक या दो प्रश्न पूछे जा रहे हैं राष्ट्रीय शिक्षा आयोग या राष्ट्रीय शिक्षा नीति से। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। और एक दूसरा वीडियो इसी चैनल पे हमारा एक दूसरा वीडियो आया था, क्या विश्वविद्यालय के नाम और राज्य, इससे भी एक दो प्रश्न हर शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं। तो ये वीडियो अभी आप जरूर देखें, साथ ही अभी जो ये वीडियो बनाया जा रहा है ये वीडियो भी आप जरूर देखें। तो चलिए देखते हैं। सरकारी नौकरी की बेहतर ऑनलाइन तैयारी के लिए Examdwar चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले, साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर कर दे। तो चलिए देखते हैं राष्ट्रीय शिक्षा नीति, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के बारे में। सबसे पहले हमारा वुड डिस्पैच, ये कब बना था? तो अठारह सौ चौवन में। चलिए जानते हैं क्या है वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन। बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अध्यक्ष चार्ल्स वुड की अध्यक्षता में भारत में उच्च शिक्षा के विकास के लिए एक शिक्षा समिति का गठन किया गया। कब किया गया? तो वुड वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन में किया गया। किसके अध्यक्ष में? इसके अध्यक्ष कौन थे? तो चार्ल्स वुड। हमें ये याद रखना है वुड डिस्पैच के अध्यक्ष कौन थे? तो चार्ल्स वुड। और ये कब बना था? तो अठारह सौ चौवन में। बस हमें इतना याद रखना है, ज़्यादा कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि एक दो नंबर इसी से पूछे जा रहे हैं। चलिए आगे पढ़ते हैं क्या है। तो आगे है सर चार्ल्स वुड के नाम पर इसे वुड डिस्पैच कहा जाता है। वुड डिस्पैच भी कहा जाता है, या आपसे वुड डिस्पैच पूछ लिया जाएगा कि कब बना था, तो अठारह सौ चौवन में। इसके अध्यक्ष कौन थे? Charles Wood. यह शिक्षा के विषय पर पहली नीति है। इसे भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। क्या वुड डिस्पैच को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है? ये भी एक प्रश्न है कि पूछ लिया जाए कि वुड डिस्पैच को क्या कहा जाता है या भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है, तो ये आपको बताना है वुड डिस्पैच। चलिए अब आगे चलते हैं, इसकी अनुशंसा देख लेते हैं। हर कमेटी ने कुछ कुछ अनुशंसा दी है, तो इसकी भी अनुशंसा है, ये हम एक बार ओवरव्यू के रूप में देख लेते हैं क्या है। तो सरकार पश्चात शिक्षा, दर्शन, विज्ञान, कला और साहित्य का प्रसार करे, उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी तथा निचले स्तर के मातृभाषा को प्रोत्साहित करे। ये वुड डिस्पैच कमेटी का अनुशंसा था। आगे है प्राथमिक विद्यालय की स्थापना की जाए और उनके ऊपर जिला स्तर पर एंग्लो वर्नाकुलर हाई स्कूल और संबंधित कॉलेज की स्थापना की जाए। चलिए अब आगे देखते हैं। ये था हमारा क्या वुड डिस्पैच कब अठारह सौ चौवन। इसे ही शिक्षा का मैग्ना कार्टा, भारतीय शिक्षा का मैग्ना, भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है किसको? वुड डिस्पैच को। चलिए अब आगे देखते हैं। आगे हमारा विश्वविद्यालय आयोग, विश्वविद्यालय आयोग 1902, इसका गठन कब हुआ था? तो 1902 में, ये हमें याद रखना है। पहला था हमारा, पहला था क्या? वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन। चलिए अब दूसरा है हमारा विश्वविद्यालय आयोग 1902। चलिए लॉर्ड कर्जन ने स्थापित विश्वविद्यालयों की स्थिति की जांच करने, उन पर विचार करने तथा कार्य में सुधार करने आदि के लिए 27 जनवरी 1902 में थॉमस रेले की अध्यक्षता में, ये याद करने वाला पॉइंट है, क्या? थॉमस रेले की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग की नियुक्ति की। तो किसने नियुक्ति की? तो लॉर्ड कर्जन ने। क्या करने के लिए? तो जांच करने, विश्वविद्यालयों की स्थिति की जांच करने, उन पर विचार करने तथा कार्य में सुधार करने। और इस, इसके अध्यक्ष कौन थे? तो थॉमस रेले थे। ये 1902 में इसका स्थापना किया गया था। चलिए नियुक्ति की। इस आयोग की सिफारिश के आधार पर भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 में बना। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब बना? 1904 में। किसकी सिफारिश पे? तो लॉर्ड कर्जन द्वारा स्थापित थॉमस रेले की अध्यक्षता में जो गठन किया गया था, उसके विश्वविद्यालय आयोग का गठन किया गया था, उसकी सिफारिश पे भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 बना। तो चलिए ये हो गया। यहाँ से क्या क्वेश्चन बना? विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना कब की गई थी? 1902 में। किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड, लॉर्ड कर्जन द्वारा। और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो थॉमस रेले। और इसी के विश्वविद्यालय आयोग 1902 के ही अनुशंसा पे भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 बना। यहाँ से इतने प्रश्न बनते हैं। अगला हमारा राष्ट्रीय शिक्षा परिषद 1905। क्या है? राष्ट्रीय शिक्षा परिषद 1905। आइए जानते हैं इसके बारे में। तो ये है वर्ष 1905 में बंगाल विभाजन के बाद, बंगाल विभाजन कब हुआ था? 1905 में। ये प्रश्न भी बनता है, यहाँ से भी ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है अक्सर एग्जाम में, तो आप ये भी याद रखिएगा कि वर्ष 1905 में बंगाल विभाजन के बाद स्वदेशी आंदोलन के दौरान राष्ट्रवादी नेताओं द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना की गई। किसके द्वारा? तो राष्ट्रीय नेताओं द्वारा। कब? 1905 में राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना की गई। इसके साथ ही अन्य संस्थानों की भी स्थापना हुई, जिसमें एक स्वतंत्रता के पश्चात जादवपुर विश्वविद्यालय के रूप में विकसित हुआ। रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा स्थापित शांति निकेतन। शांति निकेतन किसके द्वारा स्थापित है? तो रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा। पश्चिम बंगाल के वीरभूम जिले में स्थित है। यह एक शिक्षा का केंद्र है जिसका मुख्य कार्य राष्ट्रीय भाषाओं के विकास के साथ साथ भारतीय परंपरा और परंपराओं और संस्कृति का प्रसार करना था। तो राष्ट्रीय शिक्षा परिषद कब बना था? 1905 में। शांति निकेतन की स्थापना किसने किया था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने। शांति निकेतन की स्थापना कहाँ किया गया था? तो कहाँ? पश्चिम बंगाल के वीरभूम जिले में। तो चलिए इतने प्रश्न यहाँ से बनते हैं। अब चलते हैं हम आगे देखते हैं। आपको बता दें कि ये अभी जो एग्ज़ाम चल रहा है उसमें इस पॉइंट से, इस क्या बोल, इस सेशन से जो भी हम करा रहे हैं, ये कलकत्ता विश्व आयोग, जितने भी शिक्षा आयोग है उस सभी से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो ये आपको याद करना है, एक बार आप, एक बार, दो बार, तीन बार एग्जाम से पहले ये वीडियो जरूर देख ले। साथ ही अभी हमने एक, एक वीडियो चलाया था, उसमें सभी राज्य, जो भी राज्य में जितने भी विश्वविद्यालय हैं उनके बारे में हमने बात की थी, कौन सा विश्वविद्यालय किस राज्य में है, जैसे दिल्ली में जे एन यू है, लखनऊ में है, ये सभी जितने भी राज्य में जितने भी विश्वविद्यालय हैं उन सभी विश्वविद्यालय के नाम हमने आपको बताया था। तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। वो उससे भी प्रश्न हर शिफ्ट में एक या दो प्रश्न पूछे ही जा रहे हैं, तो वीडियो जरूर देखें। साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर करें जिन्हें, जिनका एग्जाम अभी आने वाले दिनों में होने वाला है। तो चलिए देखते हैं अब, अब क्या है हमारा, अब है कलकत्ता विश्वविद्यालय 1917, कलकत्ता विश्वविद्यालय 1917। तो चलिए देखते हैं इसके बारे में। वर्ष 1917 में सरकार ने माइकल सैडलर के नेतृत्व में, किसके नेतृत्व में? तो माइकल सैडलर के नेतृत्व में कलकत्ता विश्वविद्यालय की समस्याओं का अध्ययन करने के लिए एक आयोग का गठन किया। इस आयोग ने निम्नलिखित सिफारिशें प्रस्तुत की। क्या? इंटरमीडिएट कक्षाएं विश्वविद्यालय से पृथक की जाए, इंटरमीडिएट को विश्वविद्यालय से अलग किया जाए। चलिए, तो इसका स्थापना कब हुआ था? तो कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग 1917 में, 1917 में, में गठित किया गया। और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष थे माइकल सैडलर। यहाँ से ये तीन प्रश्न बनते हैं। अगला हमारा राधा कृष्ण, राधा कृष्णन आयोग 1948, डॉक्टर एस राधाकृष्णन, ये हमारे भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे, फिर बाद में राष्ट्रपति बने कौन? डॉक्टर राधा, डॉक्टर एस राधाकृष्णन। और ये शिक्षा आयोग भी क्या है? राष्ट्र राधाकृष्णन शिक्षा आयोग 1948। तो चलिए इसके बारे में देखते हैं। ये थोड़ा सा धुंधला है लेकिन अभी बहुत ज़रूरी है ये, इसलिए ज़्यादा कोई सोचने की बात नहीं, आप देख लीजिए ये वीडियो को। क्या हमारे पढ़ते हैं आगे हम। विश्वविद्यालय शिक्षा पर रिपोर्ट देने के लिए नवंबर उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अड़तालीस में सरकार ने डॉक्टर राधाकृष्णन की अध्यक्षता में एक आयोग की नियुक्ति की। क्या? विश्वविद्यालय शिक्षा पर रिपोर्ट देने के लिए नवंबर 1948 में, कब? नवंबर 1948 में डॉक्टर राधाकृष्णन की अध्यक्षता में। अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राधाकृष्णन, इसलिए इसका नाम डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग रखा गया। की अध्यक्षता में एक आयोग की गठित आयोग नियुक्ति की गई। आयोग ने अगस्त उन्नीस सौ उनचास में अपनी सिफारिशें प्रस्तुत की। इसका गठन कब किया गया? डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग का गठन किया गया 1948 में, और राधाकृष्णन आयोग ने अपनी सिफारिश कब दी? तो उन्नीस सौ उनचास में, अगस्त उन्नीस सौ उनचास में अपनी सिफारिश दी। चलिए इनके, इनके सिफारिश देखते हैं क्या, क्या इन्होंने सिफारिश दिया था। तो विश्वविद्यालय पूर्व 12 वर्ष का अध्ययन, इनका सिफारिश था कि बच्चे का विश्वविद्यालय में एडमिशन से पहले उन्हें 12 वर्ष का अध्ययन प्राथमिक विद्यालय, माध्यमिक उच्च विद्यालय, इन सब में दिया जाए। अगला सिफारिश था इनका विश्वविद्यालय में प्रवेश, विश्वविद्यालय में परीक्षा दिवस के अतिरिक्त कम से कम 180 दिन पढ़ाई होनी चाहिए, जो ग्यारह ग्यारह सप्ताहों के तीन सत्रों में विभाजित होनी चाहिए। अगला इनका सिफारिश था उस शिक्षा के तीन मुख्य उद्देश्य होने चाहिए, सामान्य शिक्षा, संस्कारी शिक्षा और व्यावसायिक शिक्षा।
चलिए अगला देखते हैं, प्रशासनिक सेवाओं के लिए विश्वविद्यालय की स्नातक की उपाधि आवश्यक नहीं होनी चाहिए। साथ ही सभी विश्वविद्यालयों के स्तर एक समान किए जाए और ऊंचे उठाए जाएं। शिक्षा को समवर्ती सूची में सम्मिलित किया जाए। शिक्षा को किस सूची में सम्मिलित करने को कहा गया है? तो समवर्ती सूची में। वैसे अभी शिक्षा को समवर्ती सूची में ही रखा गया है। हमारे तीन सूचियाँ हमारे देश में, कौन से? संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। संघ सूची जिसपे हमारे तीन सूचियाँ हैं, संघ सूची जिसपे केंद्र केंद्र का हक है और केंद्र उस पर अपने नियम कानून लागू करती है या नियम बनाती है। दूसरा है राज्य सूची जिसमें राज्य सरकार नियम बनाती है, और तीसरा है समवर्ती सूची, इसमें केंद्र और राज्य दोनों मिलकर नियम बनाते हैं। और अगर केंद्र और राज्य में किसी भी नियम पे मतभेद हो तो वो नियम किसका माना जाएगा? तो वो केंद्र सरकार का ही नियम उस पर लागू होता है। तो ये हमारे तीन सूचियाँ हैं। और शिक्षा को इन्होंने कहा था 1948 में जो इनका आयोग बना था, और उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनचास में इन्होंने अपना रिपोर्ट दिया था। क्या? डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग ने उन्नीस सौ उनचास में जो रिपोर्ट दिया था उसमें कहा था कि शिक्षा को समवर्ती सूची में सम्मिलित किया जाए, जो अभी है शिक्षा समवर्ती सूची में। चलिए देखते हैं अगला क्या है इनका। तो अगला है इनका, विश्वविद्यालयों के अध्यापकों के वेतन में वृद्धि की जाए, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग बनाया जाए जो देश में विश्वविद्यालय शिक्षा की देखरेख करे, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग बनाया जाए। ये किसने कहा था? तो ये डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग 1948 में कहा था। हालांकि इनका अनुशंसा उन्नीस सौ उनचास में इनके द्वारा दिया गया था। चलिए अगला था इनका, राधाकृष्णन आयोग की अनुशंसा पर वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना की गई। इन्होंने यहाँ आप देख रहे हैं, इन्होंने कहा था क्या, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग बनाया जाए जो देश की विद्यालयों विद्यालय शिक्षा की देखरेख करे। इन्हीं का अनुशंसा, इन्होंने अनुशंसा की थी कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग बनाया जाए, और इसी को मानते हुए सरकार ने कब उन्नीस सौ तिरपन में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना की थी। तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की की सिफारिश किसने की थी? तो डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग ने की थी। कब की थी? उन्नीस सौ उनचास में की थी। और सरकार द्वारा कब इसे मान्यता दी गई? तो उन्नीस सौ तिरपन में इसकी स्थापना की गई सरकार द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला अगला जो हमारा नीति है वो देखते हैं क्या है, माध्यमिक शिक्षा आयोग उन्नीस सौ बावन। क्या है? माध्यमिक शिक्षा आयोग उन्नीस सौ बावन, इसके बारे में देखते हैं क्या है ये। तो वर्ष उन्नीस सौ बावन में माध्यमिक शिक्षा के ढांचे में सुधार के लिए सरकार ने डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदलियार की अध्यक्षता में माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना की। अभी शायद फर्स्ट शिफ्ट में किसी एक विद्यार्थी ने बताया कि फर्स्ट शिफ्ट में इसी से क्वेश्चन पूछा गया था कि माध्यमिक शिक्षा आयोग उन्नीस सौ बावन के अध्यक्ष कौन थे, तो ये डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदलियार थे। इससे एक प्रश्न पूछा गया था फर्स्ट शिफ्ट में, 9 सितंबर को जो फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम हुआ था उसमें ये प्रश्न आया था यहाँ से। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम ये वीडियो बना रहे हैं।
सारे शिक्षा आयोग का वीडियो एक साथ हम आपको ला के दे रहे हैं, तो वीडियो जरूर देखें, पूरा देखें, साथ ही अपने दोस्तों में भी शेयर करें। चलिए देखते हैं क्या है वर्ष उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बावन वर्ष उन्नीस सौ बावन में माध्यमिक शिक्षा के ढांचे में सुधार के लिए सरकार ने डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदलियार की अध्यक्षता में माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना की। इस आयोग की सिफारिशें निम्नलिखित है। क्या है इसकी सिफारिश, ये हम देख लेते हैं। तीन वर्ष माध्यमिक और चार वर्ष की उच्च शिक्षा होनी चाहिए। तीन वर्ष माध्यमिक, चार वर्ष की उच्च शिक्षा। बहुउद्देशीय स्कूलों और व्यावसायिक प्रशिक्षण संस्थानों की स्थापना की जाए। वस्तुनिष्ठ परीक्षण पद्धति को अपनाया जाए तथा संख्यात्मक अंक देने के स्थान पर सांकेतिक अंक दिए जाए। उच्च तथा उच्चतर माध्यमिक स्तर की शिक्षा के पाठ्यक्रम में गणित, सामान्य ज्ञान, कला एवं संगीत अनिवार्य होना चाहिए। ये किसने कहा? तो ये डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदलियार ने कहा था। और इन, इस, इसकी स्थापना कब की गई थी? माध्यमिक माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना उन्नीस सौ बावन में की गई थी। ये आपसे प्रश्न पूछ देगा कि माध्यमिक शिक्षा आयोग का स्थापना कब किया गया था, तो उन्नीस सौ बावन में। इसके अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदलियार। चलिए आगे देखते हैं, अगला क्या है हमारा? कोठारी आयोग। अगला है हमारा कोठारी आयोग। ये भी थोड़ा सा धुंधला है, लेकिन चलिए मैं आपको बता देता हूँ, आप वीडियो देख रहे हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। कोठारी शिक्षा आयोग ये कब था? तो उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ। कोठारी शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ। सरकार ने जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ में डॉक्टर डी एस कोठारी, ये इसके अध्यक्ष थे। कौन? कोठारी शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो डी एस कोठारी। और ये कोठारी शिक्षा आयोग का गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ में। आगे देखते हैं, डी एस कोठारी की अध्यक्षता में सरकार को शिक्षा के सभी पक्षों तथा प्रक्रमों के विषय में राष्ट्रीय नमूने की रूपरेखा, साधारण सिद्धांत तथा नीतियों की रूपरेखा तैयार करने के लिए एक आयोग का गठन किया। वो आयोग कौन था? तो कोठारी शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ में छियासठ, और इसके अध्यक्ष के doctor D S Kothari. Mainly यही प्रश्न बनता है कि कोठारी शिक्षा आयोग का गठन कब किया गया था? तो चौंसठ से छियासठ। इसके अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर डी एस कोठारी। चलिए आगे देखते हैं इसके बारे में। इनके वर्तमान शिक्षा पद्धति की कठोरता की आलोचना की और शिक्षा नीति में लचीलेपन पर बात किया। किसने? शिक्षा कोठारी शिक्षा आयोग ने कहा कि वर्तमान जो शिक्षा पद्धति है उसकी आलोचना इन्होंने किया था और कहा था शिक्षा पद्धति में लचीलापन लाया जाए। चलिए ये इनके कुछ पॉइंट है जो इन्होंने सुझाए थे। क्या शिक्षा के सभी स्तरों पर समान शिक्षा के अनिवार्य अंग के रूप में समाज सेवा और कार्य अनुभव एवं उत्पादन अनुभव आदि को सम्मिलित किया जाए, नैतिक शिक्षा तथा सामाजिक उत्तरदायित्व की भावना उत्पन्न करने पर बल दिया जाए, माध्यमिक शिक्षा को व्यावसायिक बनाया जाए और साथ ही उन्नयन उन्नत अध्ययन केंद्रों को अधिक सुदृढ़ बनाया जाए और बड़े विश्वविद्यालयों में एक छोटी सी संस्था ऐसी बनाई जाए जो उच्चतम अंतर्राष्ट्रीय मानकों को प्राप्त करने का उद्देश्य रखे। आगे इन्होंने कहा था विश्वविद्यालय के लिए अध्यापकों के प्रशिक्षण तथा श्रेणी पर विशेष बल दिया जाए, शिक्षा के पुनर्निर्माण में कृषि, कृषि में अनुसंधान तथा इससे संबंधित विज्ञानों को उच्च प्राथमिकता दी जानी चाहिए। ये किसका कथन था? तो ये ये था कोठारी शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ, यानी डी एस कोठारी आयोग का ये सुझाव था। चलिए आगे देखते हैं। आगे हमारा क्या, त्रिभाषीय सूत्र, ये भी शिफ्ट वन में पूछा गया था, शिफ्ट वन या शिफ्ट टू में ये पूछा गया था। नौ सितंबर को ही ये पूछा गया था, शिफ्ट वन या टू में किसी स्टूडेंट ने हमें बताया था। तो ये ये भी एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन यहाँ से बना था। चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या बना था। स्टूडेंट ने साफ साफ नहीं बताया, लेकिन उन्होंने ये बताया कि त्रिभाषीय सूत्र से एक प्रश्न आया था। तो चलिए देखते हैं क्या ये। वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में प्रकाशित कोठारी आयोग की सिफारिश उन्नीस सौ छियासठ, कोठारी आयोग का गठन कब किया गया था? तो उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ हमें याद रखना है, बाकी जो ऑप्शन होगा उसके अनुसार हम टिक करेंगे। कोठारी आयोग डी एस कोठारी की अध्यक्षता में उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ। चलिए आगे इसमें देखते हैं क्या है। तो इसमें त्रिभाषा सूत्र, तो इसमें कह रहा है कि वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में प्रकाशित कोठारी आयोग की सिफारिश के आधार पर वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में भारत सरकार ने त्रिभाषा सूत्र की घोषणा की। उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ की कोठारी आयोग के, कोठारी आयोग के अनुशंसा पे भारत सरकार ने त्रिभाषा सूत्र का प्रतिपादन कब किया? तो उन्नीस सौ अड़सठ में। ये यहाँ से पूछा गया था शायद यही क्वेश्चन कि त्रिभाषा सूत्र का गठन कब किया गया था, तो उन्नीस सौ अड़सठ में। चलिए, त्रिभाषा सूत्र में हिंदी राज्यों में हिंदी, अंग्रेजी तथा आधुनिक भारतीय भाषा समानतर दक्षिण भाषाओं में से एक और गैर हिंदी भाषी राज्यों में अंग्रेजी, हिंदी एवं क्षेत्रीय भाषा के शिक्षण पर जोर दिया गया था। मेनली कहा गया था कि तीन भाषा पर जोर दिया जाए, हिंदी, अंग्रेजी और एक आधुनिक आधुनिक भाषा। चलिए आगे देखते हैं। अगला है हमारा ten plus two plus three शिक्षा पद्धति, ten plus two plus three शिक्षा पद्धति। हालांकि ये अब चेंज हो गया है, अब कौन सा शिक्षा पद्धति नया लागू किया गया वो मैं अभी आपको बताऊंगा। चलिए पहले ये देख लेते हैं क्या है। तो वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में ten plus two plus three शिक्षा पद्धति को शिक्षा सचिव और सार्वजनिक निर्देश के सार्वजनिक निर्देश के निर्देश के निर्देशकों के सम्मेलन में अपनाया गया। ये कब अपनाया गया था? Ten plus two plus three शिक्षा पद्धति, तो वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में ये अपनाया गया था। क्या? Ten plus two plus three शिक्षा पद्धति। इसके कुछ ही दिनों बाद शिक्षा और सामाजिक कल्याण मंत्रालय ने इस पद्धति को लागू करने के, के विषय में सुझाव देने के लिए डॉक्टर डी पी शुक्ला की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया। क्या है? टेन प्लस टू प्लस शिक्षा नीति कब अपनाया गया, कब इसका गठन किया गया? उन्नीस सौ बहत्तर में। और इसके अध्यक्ष कुछ दिन बाद किसे बनाया गया? डॉक्टर डी पी शुक्ला को। चलिए मैं आपको बता रहा था कि अभी ये ten plus two plus three शिक्षा नीति चेंज कर दी गई है और अभी नया शिक्षा नीति कौन सा लागू किया गया है? तो five plus three plus three plus four ये शिक्षा नीति अब लागू की जाएगी दो हज़ार अगले मतलब कुछ दिनों में। हालांकि अभी भारत का पहला राज्य पहला राज्य है कौन सा जिसने नई वाली शिक्षा पद्धति यानी five plus three plus three plus four शिक्षा नीति को लागू कर दिया है। ये किसने लागू किया है? तो ये हिमाचल प्रदेश ने लागू किया है। आप हमारे वीडियो देखिए CURRENT AFFAIRS का, उसमें आपको पता चल जाएगा। हालांकि मैं आपको बता देता हूँ ये हिमाचल प्रदेश सरकार ने लागू कर दिया, भारत का पहला देश राज्य बना है जो ये शिक्षा नीति लागू किया है नया वाला। चलिए देखते हैं अगला क्या है।
अगला है हमारा सैम पित्रोदा समिति 2006। सैम पित्रोदा समिति 2006 जानते हैं इसके बारे में। वर्ष 2006 में भारत सरकार ने सैम पित्रोदा समिति की स्थापना की। किसने? भारत सरकार ने 2006 में सैम पित्रोदा समिति की स्थापना की। इसे राष्ट्रीय ज्ञान आयोग भी कहा जाता है। किसे? तो आपसे पूछ लेगा राष्ट्रीय ज्ञान आयोग किसे कहा जाता है, तो सैम पित्रोदा समिति 2006 को राष्ट्रीय ज्ञान आयोग कहा जाता है। इसने भी सिफारिश प्रस्तुत की थी। क्या इन्होंने दिया था, चलिए देखते हैं। वैश्वीकरण और नई अर्थव्यवस्था के अनुसार अनुशासनिक एवं व्यावसायिक लोगों की लोगों की मांग की पूर्ति करने के लिए पाठ्यक्रम में परिवर्तन किया जाए। देश में विदेशी विश्वविद्यालयों की स्थापना की अनुमति दी जाए। वर्ष 2015 तक विश्वविद्यालय की कुल संख्या 1500 तक करना तथा विश्वविद्यालय में से महाविद्यालयों की अधिकता को कम करना। साथ ही इन्होंने कहा था, आगे देखते हैं, उच्च शिक्षा के गिरते स्तर को रोकने तथा विस्तार को बढ़ावा देने के लिए एक स्वतंत्र शिक्षा विनिमय प्राधिकरण की स्थापना की जाए। यह किसने कहा था? तो ये कहा था सैम पित्रोदा समिति 2006 में। और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो सैम पित्रोदा इसके अध्यक्ष थे। चलिए आगे चलते हैं। अगला है हमारा शिक्षा पर राष्ट्रीय नीति उन्नीस सौ अड़सठ। यह हमारा शिक्षा पर राष्ट्रीय नीति उन्नीस सौ अड़सठ। यह एनपीआई कोठारी आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ। कोठारी आयोग डॉक्टर डी एस कोठारी अध्यक्ष थे और ये कब गठित किया गया था? उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ में। की सिफारिशों पर आधारित थी यह। यद्यपि वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में सरकार ने शिक्षा पर राष्ट्रीय नीति के ड्राफ्ट को तैयार करने के लिए एक संसदीय समिति का गठन किया जो संप्रू समिति के नाम से प्रसिद्ध है। संप्रू समिति के नाम से प्रसिद्ध है क्या? शिक्षा पर सम, शिक्षा पे ड्राफ्ट तैयार करने के लिए संसदीय समिति का गठन किया गया, उसका नाम था संप्रू समिति। चलिए अब देखते हैं आगे क्या है। एनपीआई वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ की प्रमुख विशेषता क्या है? तो इसने सभी स्तरों पर शिक्षा के मानकों को बढ़ावा देने पर जोर दिया। इसकी विशेषताएं इन्होंने कहा था, ये इन्होंने सुझाव दिया था। इसके तहत केवल उपयुक्त योजना और पर्याप्त कोष के प्रावधान के पश्चात ही नए विश्वविद्यालय की स्थापना की बात नहीं हुई। इसके अंतर्गत स्नातकोत्तर शिक्षण और अनुसंधान साथ साथ उन्नत अध्यापन केंद्रों के सुदृढ़ीकरण पर भी बल दिया गया। चलिए अगला देखते हैं। अगला हमारा क्या, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी। अब हमारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी, वो क्या था? राष्ट्रीय प्रशिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ, ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी है। इसके बारे में जानते हैं क्या ये? तो गतिहीन समाज को गतिशील समाज में परिवर्तन परिवर्तित करने के लिए नवीन शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी घोषित की गई। कब की गई? उन्नीस सौ छियासी में राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी, जिसका मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित था। ये आपसे सीधे प्रश्न पूछे, राष्ट्रीय शिक्षा नीति कब घोषित की गई थी? तो उन्नीस सौ छियासी। उन्नीस सौ छियासी में बना शिक्षा नीति का नाम क्या था? तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति। इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा। चलिए जानते हैं इसके बारे में क्या था, इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, इसने क्या अनुशंसा की थी अपनी कि महात्मा गांधी के विचारों के अनुरूप ग्रामीण विश्वविद्यालय की स्थापना करना, इंदिरा गांधी मुक्त विश्वविद्यालय की पद्धति पर मुक्त विश्वविद्यालय और दूरस्थ अध्ययन पर बल दिया, शिक्षा की सार्वभौमिक पहुंच, सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य और मूल्यों पर आधारित शिक्षा पर बल, शिक्षा का आधुनिकीकरण और व्यावसायीकरण, शिक्षकों की शिक्षा इस संदर्भ में इस बात का विशेष उल्लेख किया गया कि किसी भी देश के लोगों का स्तर उनके अध्यापकों के स्तर से ऊंचा नहीं हो सकता। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्या है हमारा? राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ बानवे। और फिर राष्ट्रीय शिक्षा नीति कब बनी थी? तो उन्नीस सौ बानवे में। और मेनली क्या है तो देखते हैं, चलिए वर्ष उन्नीस सौ बानवे में एन पी आई उन्नीस सौ छियासी में नरसिम्हा राव की सरकार ने, नरसिम्हा राव की सरकार द्वारा सुझाव किया गया तथा वर्ष दो हज़ार पाँच में प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह द्वारा स्वीकार कर लिया गया, जिसे कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के रूप में जाना जाता है। ये मेनली क्या था? तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी है, उसमें कुछ बदलाव के साथ इसे उन्नीस सौ बानवे में फिर से पेश किया गया। कुछ बदलाव इसमें किया गया, जो उन्नीस सौ छियासी का शिक्षा नीति था उसमें कुछ बदलाव किया गया, कब? उन्नीस सौ बानवे में। और इसे इस, इसे किसने पेश किया? तो नरसिम्हा राव की सरकार ने पेश किया उन्नीस सौ छियासी में। और प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने दो हज़ार पाँच में प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह द्वारा इसे स्वीकार कर लिया गया, जिसे क्या कहा गया? तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम। तो आपसे पूछ देगा कॉमन मिनिमम प्रोग्राम कौन सा है, तो आपको चार ऑप्शन देगा, उसमें एक ये भी रहेगा राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ बानवे, या पूछ लेगा राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ बानवे को क्या कहा जाता है, तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम। चलिए जानते हैं इसके बारे में, ये इसमें क्या था। तो एन पी आई उन्नीस सौ बानवे के प्रमुख बिंदु निम्नलिखित है। इसके तहत अखिल भारतीय स्तर पर सभी व्यावसायिक और तकनीकी शिक्षा के लिए देश में एक समान प्रवेश परीक्षा पर लागू किया जाना। भारत सरकार ने इंजीनियरिंग और आर्किटेक्चर योजना कार्यक्रम के प्रवेश के लिए तीन परीक्षा योजनाएं स्थापित की, J E, A I triple E राष्ट्रीय स्तर पर तथा एस एल ई ई तथा राष्ट्रीय स्तर पर इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा। इसी के साथ आज का हमारा ये सेशन समाप्त होता है। आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब के बगल में एक बेल आइकन है उसे दबा ले, जिससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आपको बता दें कि काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है ये। अभी जो एग्जाम चल रहा है स्टेट का, उसमें हर शिफ्ट में एक या दो प्रश्न इस शिक्षा आयोग शिक्षा नीति से पूछे जा रहे हैं। तो ये वीडियो का पूरा देखें, जोर देखें, साथ ही इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दे और, और इसके साथ ही राज्य और जो विश्वविद्यालय है उन सभी का एक वीडियो आया था अभी, अभी हाल ही में, उसे भी डाला गया है, तो वो भी आप जरूर देखें। उससे भी एग्जाम में प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इसलिए हमने वो वीडियो भी बनाया था। एग्जाम में उससे भी प्रश्न लगातार पूछे जा रहे हैं। क्या है तो विश्वविद्यालय, कौन सा विश्वविद्यालय कहाँ है या किस राज्य में है, ये पूछा जा रहा है, तो उसका भी आपका वीडियो जरूर देखें। तो आप हमारे चैनल Examdwar पे मैथ, GK, REASONING के वीडियो देख सकते हैं। साथ ही आप हमसे व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। सभी का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, दे दिया गया है, तो वहाँ से आप हमें सीधा ज्वाइन कर सकते हैं। इसी के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।